योगगुरू बाबा रामदेव ने पतंजलि की ओर से कोरोना के इलाज के लिए बनाई गई कोरोनिल दवाई को रिलॉन्च किया है। कोरोनिल की प्रामाणिकता को लेकर उठ रहे सवालों के बीच कोरोनिल की रीलॉन्चिंग के मौके पर पतंजलि ने ये दावा किया है कि नई दवा साक्ष्यों पर आधारित है। नई दवा के लॉन्च के मौके पर केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन और केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी भी मौजूद रहे। नई दवा का नाम भी कोरोनिल ही है। पतंजलि का कहना है कि नई कोरोनिल दवा COPP WHO GMP certified है। नई दवा लॉन्च करते हुए बाबा रामदेव ने कोरोना और नई कोरोनिल से जुड़े कुछ रिसर्च पेपर को लेकर जानकारी साझा की और कोरोनिल की प्रामाणिकता पर उठ रहे सवालों का जवाब दिया।
जब हमने कोरोनिल स्वासारी और अणु तेल के द्वारा लाखों लोगों को जीवन दान देने का काम किया तो बहुत लोगों ने प्रश्न उठाए कि इसके साइंटिफिक पैरामीटर्स को फॉलो किया गया है, नहीं किया गया। कुछ लोगों के मन में ही ऐसा रहता है कि रिसर्च का काम तो केवल जो है विदेश में ही हो सकता है और वो भी आयुर्वेद में रिसर्च का काम कोई करे तो लोग शक की निगाहों से देखते हैं। वो शक के सारे बादल हमने अब छांट दिए हैं।
पतंजलि का कहना है कि कोरोनिल टैबलेट से अब कोविड का इलाज होगा। आयुष मंत्रालय ने कोरोनिल टैबलेट को कोरोना की दवा के तौर पर स्वीकार किया है। इसके साथ ही पतंजलि की ओर से दावा किया गया है कि कोरोना की इस नई दवा को डीजीसीए और डब्ल्यूएचओ से अप्रूवल मिला है। एक सौ चौवन देशों के लिए अप्रूवल मिल गया है। इसके बाद अब पतंजलि आधिकारिक रूप से कोरोनिल का निर्यात कर सकेगी। आयुर्वेद चिकित्सा पद्धति की तारीफ करते हुए केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने कहा कि कोरोना काल में आयुर्वेद पद्धति पर लोगों का विश्वास बढ़ा है। कोरोना से पहले आयुर्वेद का मार्केट हर साल पंद्रह फीसदी बढ़ रहा था, लेकिन कोरोना के बाद इसमें पचास से लेकर नब्बे फीसदी तक उछाल आया है।
आयुर्वेद का जो लोगों को स्वस्थ रखने की दिशा में जो योगदान हो सकता है, और अगर कोविड काल के अंदर वो योगदान जो है एक प्रकार से और ज़्यादा एस्टैब्लिश होता है तो शायद आयुर्वेद को किसी के किसी प्रकार के और बड़े सर्टिफिकेशन की ज़रूरत नहीं है। और मैं ये समझता हूँ कि अभी अगर इसको टेक्निकल तरीके से भी अध्ययन करेंगे तो भारत में तीस हज़ार करोड़ रुपए की इकोनॉमी है आयुर्वेद की, जिसका हर साल 15 से 20 प्रतिशत का ग्रोथ होता था, ये ऑफिशियल डाटा है। लेकिन अभी ये प्री कोविड ईरा का है और पोस्ट कोविड ईरा में हमारे भारत में आयुर्वेद की जो इकोनॉमी है उसका जो तीस हजार करोड़ की, उसका जो ग्रोथ रेट प्री कोविड 15 से 20 प्रतिशत था, वो अब 50 से 90 प्रतिशत तक ग्रोथ रेट हो गया है उस इकोनॉमी का। ये अपने आप में इस बात का सूचक और परिचायक है कि भारत के लोगों ने और दुनिया के लोगों ने उसको किस प्रकार से एक्सेप्ट किया है। एक्सपोर्ट्स की दृष्टि से भी बहुत इसमें मार्क्ड इम्प्रूवमेंट हुए हैं, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट्स की दृष्टि से भी बहुत मार्क्ड इम्प्रूवमेंट हुए।
बता दें कि पतंजलि आयुर्वेद ने 23 जून 2020 को कोरोना के लिए कोरोनिल लॉन्च की थी, जिसमें सात दिन में कोरोना के इलाज का दावा किया गया था। हालाँकि लॉन्च होते ही ये दवा विवादों में आ गई थी। सरकार से इसे मंजूरी नहीं मिली थी और पतंजलि अपने इम्यूनिटी बूस्टर उत्पादों को इसी नाम से बेच रही थी। कोरोनिल को लेकर बाबा रामदेव की कंपनी पर मद्रास हाईकोर्ट ने 10 लाख रुपए का जुर्माना लगाया था। हाईकोर्ट ने कोरोनिल शब्द का इस्तेमाल बंद करने का आदेश भी दिया था। अब कंपनी ने कोरोनिल के साथ साइंटिफिक रिसर्च पेपर भी जारी किए हैं और दवा की प्रामाणिकता पर उठ रहे सभी सवालों पर जवाब दिया है। Navodaya Times के लिए संगीता सिंह की रिपोर्ट, delhi.